ये हैं तेरे करन कभी कॉंट्रोवर्सी कभी गम सूप का एड़ करते करते looks like करन has landed in hot soup once again आपने बेगायनी शादी में अब्दुल्ला दीवाना तो सुना होगा मगर यहां बेगायनी शादी के चक्कर में करन दीवाने हो गए है अब आप भी सोच रहे होंगे कि यह क्या नहीं कॉंट्रोवर्सी आ गई है well, allow us to explain करन जोहर recently did an ad for a शादी पोर्टल nothing wrong with it except this शादी पोर्टल is targeted specifically for IIT and IIM graduates और इसका नाम ही IIT IIM शादी.com है it aims to connect alumni from some of the most premier colleges in India क्योंकि हम एक बार जीते हैं एक बार मरते हैं और शादी भी एक बार करते हैं ऐसा हम नहीं खुद करन कह रहे हैं इस ad में आप भी सुनिए हम एक बार जीते हैं एक बार मरते हैं और शादी भी एक ही बार करते हैं Well, Karan, आपको अगर याद हो, तो कुछ-कुछ होता है में, न सिर्फ राहूल प्यार दो बार करते हैं, बलकि शादी भी दो बार करते हैं। जीती एक बार सिर्फ टीना है, जो मूवी के स्टार्टिंग में ही मर जाती है। So, we are not sure if that theory applies to this portal. Also, just because इसके web address में शादी.com है, आपको बता दे कि इसका शादी.com के founder अनुपम मिंतल से कोई लेना देना नहीं है। इसके CEO हैं, तक्ष गुपता, जो SP Jain School of Global Management के graduate है। So, we are not sure if he himself can register for IIT, IIM, शादी.com. इस website में आप 15,000 से लेकर 32,000 तक की services अवेल कर सकते हैं। And not just IIT and IIM, they aim to spread their business to many other fields like Mascom and Fashion Designing as well. अब इनके इंटेंशन चाहे जैसे भी हो, कॉन्ट्रवर्सी तो होई गई है। Some people are calling this concept offensive, some calling it ridiculous, while others are saying की हो सकता है की कल को करन गुपमेंट जोब्स शादी.com भी प्रमोट कने लग जाएं। आज 1st April है, तो some people are even calling it an April Fool's prank. This can be a promotional gimmick too, or something else we are really not sure. खैर लोगों ने साइड पे इतना प्यार पड़साया की यूट्यूब पे इस वीडियो पे कॉमेंट्स ओफ कर दिये गए हैं। और करन ने भी अपने इंस्टा हैंडल पे इस वीडियो पे कॉमेंट्स रिस्ट्रिक्ट कर दिये हैं। कोई बात नहीं करन, कॉंट्रोवर्सी से आपका बहुत पुराना नाता है। और एक तरह से अच्छा ही है कि कुछ पल के लिए ही सही, मगर लोगों का ध्यान नेपोर्टिजम से हट गया। Stay tuned for more and don't forget to subscribe to Shoshah for more such updates.